Hello everyone, welcome to Dream Classes. And आज का जो वीडियो है वो काफ़ी स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट Questions के बारे में। तो इस वीडियो को आप बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, इसे बिल्कुल अंत तक देखिएगा और जितने सारे Questions के बारे में डिस्कस करेंगे उन सभी को अपनी कॉपी में नोट करते चलिएगा, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। इन सभी Questions में से आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं। तो ये जो वीडियो है वो क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का वीडियो है, काफ़ी स्पेशल वीडियो है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। और आज हम इस वीडियो में टॉप 25 इम्पॉर्टेंट Questions के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्वप्रेरकत्व एवं अन्योन्य प्रेरण को परिभाषित करें। दो लंबी परिनालिकाओं का अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक निकालें। स्वप्रेरकत्व एवं अन्योन्य प्रेरण को परिभाषित करें। दो लंबी परिनालिकाओं का अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक निकालें। ये जो क्वेश्चन है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसे आप नोट कर लीजिए और इसे लिखकर याद कर लीजिए, ठीक है। इसे, इसे रट लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड है, किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त कीजिए। किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त कीजिए। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे भी आप लिखकर रट लीजिए, ठीक है। किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त कीजिए। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड है, विद्युत फ्लक्स को परिभाषित करें। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, विद्युत फ्लक्स को परिभाषित करें। ये सबको पता होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, इस बार भी पूछा जा सकता है, तो इसे भी आप रट लीजिए, इसे अच्छे से नोट करके इसका आंसर लिख के आप अच्छे से याद कर लीजिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विद्युत फ्लक्स को परिभाषित करें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर है, पदार्थ की चालकता को परिभाषित करें। पदार्थ की चालकता को परिभाषित करें, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज इस वीडियो में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो आप सभी क्वेश्चन को अच्छे से नोट करके इसका आंसर लिख के याद कर लीजिएगा। पदार्थ की चालकता को परिभाषित करें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव है, गॉस की प्रमेय को उपयोग करते हुए आवेशित चालक के नज़दीक के बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र क्षेत्र ज्ञात करें। गॉस के प्रमेय का उपयोग करते हुए आवेशित चालक के नज़दीक के बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र ज्ञात करें। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसे भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इसका आंसर लिख के अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है, रट लीजिए। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तरंगिकाएँ एवं द्वितीय तरंगिकाओं को परिभाषित करें। हाइगेंस के सिद्धांत के आधार पर परावर्तन तथा अपवर्तन के नियम को सत्यापित करें। तरंगिकाएँ एवं द्वितीय तरंगिकाओं को परिभाषित करें। हाइगेंस के सिद्धांत के आधार पर परावर्तन अपवर्तन के नियम को स्थापित करें। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, इस बार भी आ सकता है, तो इसे बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन है, किरचॉफ के नियम का उपयोग कर व्हीटस्टोन सेतु का व्यंजक प्राप्त करें। किरचॉफ के नियम का उपयोग कर व्हीटस्टोन सेतु का व्यंजक प्राप्त करें। ये पिछले के वीडियो में भी हो चुका है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये बार बार रिपीट हो रहा है क्योंकि इस इन्हीं सब में से आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है, तो अच्छे से आप नोट कर लीजिए और याद कर कर लीजिएगा। किरचॉफ के नियम का उपयोग कर व्हीटस्टोन सेतु का व्यंजक प्राप्त करें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट है, चल कुंडली गैल्वेनोमीटर का सचित्र वर्णन करें। चल कुंडली गैल्वेनोमीटर का सचित्र वर्णन करना है, ठीक है, इसे भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा, रट लीजिए सारे क्वेश्चन को, क्योंकि सारे क्वेश्चन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चल कुंडली गैल्वेनोमीटर का सचित्र वर्णन करें और वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन है, जेनर डायोड क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जेनर डायोड क्या है, वोल्टता नियंत्रक के रूप में इसको इसके उपयोग की व्याख्या करें। जेनर डायोड क्या है, वोल्टता नियंत्रक के रूप में इसके उपयोग की व्याख्या करें। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेनर डायोड क्या है की परिभाषा बताना है और वोल्टता नियंत्रक के रूप में इसके उपयोग की व्याख्या करना है, तो इसे भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन है, साइक्लोट्रॉन की बनावट सिद्धांत तथा क्रियाविधि का सचित्र वर्णन करें। साइक्लोट्रॉन की बनावट सिद्धांत तथा क्रियाविधि का सचित्र वर्णन करें। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे भी आप अच्छे से लिख के रट लीजिए, ये एग्जाम में आ सकता है, ठीक है।
इन सारे Questions में से आपके एग्जाम में आ सकता है, कंफर्म है, तो आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। साइक्लोट्रॉन की बनावट, सिद्धांत तथा क्रियाविधि का सचित्र वर्णन करें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एक स्वच्छ चित्र द्वारा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का वर्णन करें। एक स्वच्छ चित्र द्वारा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का वर्णन करें। ये भी पिछले के वीडियो में हो चुका है, क्योंकि इन्हीं सारे Questions में से आएगा तो इसलिए ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए। एक स्वच्छ चित्र द्वारा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का वर्णन करें, ठीक है। आप जल्दी से नोट कीजिए, फिर हम आगे देखेंगे। एक स्वच्छ चित्र द्वारा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का वर्णन करें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, यौगिक परावैद्युत वाले एक समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त करें। यौगिक परावैद्युत वाले एक समानांतर प्लेट संधारित्र धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त करें। ये भी पिछले के वीडियो में हो चुका है, तो इसे भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इसका आंसर लिख के आप अच्छे से इसको रट लीजिए, ठीक है। स्किप तो बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि ये आपकी भलाई के लिए ही है, ठीक है। तो इन सारे Questions को अच्छे से नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। यौगिक परावैद्युत वाले एक समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त करें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, गॉस के नियम का उपयोग कर कूलम्ब का नियम लिखें। गॉस के नियम का उपयोग कर कूलम्ब का नियम लिखें। ये भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है और इस बार भी आ सकता है, तो इसे भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इसे रट लीजिए, ठीक है। गॉस के नियम का उपयोग कर कूलम्ब का नियम लिखें। गॉस का नियम भी लिखने के लिए आता है, तो आप अच्छे से याद कर लीजिए, ताकि अगर लिखने के लिए आए तो आप, अगर एग्जाम में आए तो आप अच्छे से लिख सकें, ठीक है। तो आप इसे अच्छे से याद कर लीजिए। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, बायो-सावर्ट का नियम की व्याख्या करें। बायो-सावर्ट का नियम की व्याख्या करें। धारावाही वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक प्राप्त करें। बायो-सावर्ट के नियम की व्याख्या करें। धारावाही वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक प्राप्त करें। ये जो है वो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बायो-सावर्ट का नियम के बारे में लिखने के लिए आता है, तो इसे भी आप अच्छे से लिखकर याद कर लीजिएगा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ट्रांसफार्मर के सिद्धांत, बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें। ये तो कंफर्म है कि इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता है। अगले साल भी आया था, पिछले साल सॉरी पिछले साल भी आया था और इस बार भी आ सकता है, तो इसे भी आप अच्छे से याद कर लीजिए। इस टाइप का क्वेश्चन आता है एग्जाम में।
ट्रांसफार्मर के सिद्धांत, बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें। जल्दी से नोट कीजिए, फिर हम आगे देखेंगे। ट्रांसफार्मर के सिद्धांत, बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, व्यक्तिकरण को परिभाषित करें। द्विक छिद्र प्रयोग में फ्रिंज की चौड़ाई का व्यंजक ज्ञात करें। व्यक्तिकरण को परिभाषित करें। द्विक छिद्र प्रयोग में फ्रिंज की लंबाई का, फ्रिंज की चौड़ाई का व्यंजक ज्ञात करें। ये जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी आप अच्छे से नोट करके इसे भी अच्छे से याद कर लीजिए। और ऐसा नहीं है कि आप लिख कर छोड़ देंगे, इसे आप रट लीजिए, ठीक है, ताकि एग्जाम में आए तो आप अच्छे से लिख सकें। फिर हम आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, सूत्र mu mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R को सत्यापित करें। सूत्र mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R को सत्यापित करें। ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसे प्रूव करना है तो आप प्रूव कर लीजिएगा, ठीक है। आप इसे अच्छे से लिख लीजिए और इसे भी आप कर लीजिएगा, जल्दी से नोट कीजिए। फिर हम आगे देखेंगे। सूत्र mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R को सत्यापित करिए। अगला है क्वेश्चन नंबर एटीन है, आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण लिखें। आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण लिखें और इसकी सहायता से प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या करें। आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण लिखें, इसकी सहायता से प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या करें। जल्दी से इसे आप नोट कर लीजिए और इसे लिखकर आप इसे रट लीजिए, काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, स्किप तो बिल्कुल नहीं करना है। जल्दी से नोट कीजिए, फिर हम आगे देखेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, धारिता को परिभाषित करें तथा उसका एसआई मात्रक लिखिए। सिद्ध करें कि एक समांतर प्लेट संधारित्र में स्थिर वैद्युत ऊर्जा one by two C V square होती है। इसके आधार पर विद्युतीय क्षेत्र की ऊर्जा का ऊर्जा घनत्व का व्यंजक ज्ञात करें। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बड़ा है लेकिन कोई बात नहीं, आप नोट कर लीजिए। आप वीडियो को स्टॉप करके भी इसे नोट कर लीजिए और फिर ठीक है, और इसे याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। धारिता को परिभाषित करें तथा उसका एसआई मात्रक लिखिए। सिद्ध करें कि एक समानांतर प्लेट संधारित्र में स्थिर वैद्युत ऊर्जा one by two V square होती है। इसके आधार पर विद्युतीय क्षेत्र की ऊर्जा का घनत्व का व्यंजक ज्ञात करें। जल्दी से आप नोट कीजिए, थोड़ा बड़ा है, कोई बात नहीं।
धारिता को परिभाषित करें तथा उसका एसआई मात्रक लिखिए। सिद्ध करें कि एक समानांतर प्लेट संधारित्र में स्थिर वैद्युत ऊर्जा one by two C V square होती है। इसके आधार पर विद्युतीय क्षेत्र की ऊर्जा का घनत्व का व्यंजक ज्ञात करें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, रेडियो एक्टिविटी को परिभाषित करें। अल्फा, बीटा तथा गामा तीनों की प्रकृति, गुण तथा अंतर को स्पष्ट करें। रेडियो एक्टिविटी को परिभाषित करें। अल्फा, बीटा तथा गामा तीनों की प्रकृति, गुण तथा अंतर को स्पष्ट करें। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। रेडियो एक्टिविटी किसे कहते हैं इसका परिभाषा बताना है और अल्फा, बीटा, गामा तीनों की प्रकृति, गुण तथा अंतर को स्पष्ट करना है। आप जल्दी से नोट कीजिए, फिर हम आगे देखेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। रेडियो एक्टिविटी को परिभाषित करें, अल्फा, बीटा तथा गामा तीनों की प्रकृति, गुण तथा अंतर को स्पष्ट करें। जल्दी से नोट कीजिए। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, बोर के सिद्धांत के अभिगृहितों को लिखें। बोर के सिद्धांत पर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या करें। बोर के सिद्धांत के अभिगृहितों को लिखें। बोर के सिद्धांत पर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या करें। ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इसे रट लीजिएगा, ठीक है। बोर के सिद्धांत के अभिकृतों को लिखें, बोर के सिद्धांत पर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या करें। जल्दी से आप नोट कीजिए, सारे Questions इंपॉर्टेंट है, किसी को नहीं छोड़ना है, सबको लिखना है और सबको याद करना है। रट लीजिए ताकि एग्जाम में आप अच्छे से लिख सकें। बोर के सिद्धांत के अभिकृतों को लिखें, बोर के सिद्धांत पर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या करें। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, द्विप्रिज्म क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, द्विप्रिज्म क्या है? इसके उपयोग से एक वर्णी प्रकाश का तरंग दैर्ध्य कैसे ज्ञात करें? द्विप्रिज्म क्या है? इसके उपयोग से एक वर्णी प्रकाश का तरंग दैर्ध्य कैसे ज्ञात करें? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऐसे भी आ सकता है द्विप्रिज्म क्या है तो इसकी परिभाषा लिखना है और इसके उपयोग से एक वर्णी प्रकाश का तरंग दैर्ध्य कैसे ज्ञात करें इसे भी लिखना है, ठीक है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, ऊर्जा पट्टियाँ क्या है? ऊर्जा पट्टियाँ क्या है? इसका निर्माण कैसे होता है?
अर्धचालक तथा कुचालक पदार्थों के अंतर को ऊर्जा पट्टिया की संरचना के आधार पर स्पष्ट कीजिए। ऊर्जा पट्टिया क्या है, इसका निर्माण कैसे होता है? अर्धचालक तथा कुचालक पदार्थ के अंतर को ऊर्जा पट्टिया की संरचना के आधार पर स्पष्ट कीजिए। ये भी पिछले के वीडियो में हो चुका है। आई थिंक आपने ये नोट करके याद भी कर लिया होगा, तो इसे फिर से आप नोट कर लीजिए और याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, समतुल्य लेंस से आप क्या समझते हैं? समतुल्य लेंस से आप क्या समझते हैं? दो लेंसों के निकाय को कुछ दूरी पर लग, रखा गया है तो इस निकाय के समतुल्य फोकस दूरी का व्यंजक प्राप्त करें। समतुल्य लेंस से आप क्या समझते हैं? दो लेंसों के निकाय को कुछ दूरी पर रखा गया है तो इस निकाय के समतुल्य फोकस दूरी का व्यंजक प्राप्त करें। जल्दी से आप नोट कर लीजिए इसे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, समतुल्य लेंस से आप क्या समझते हैं? दो लेंसों के निकाय को कुछ दूरी पर रखा गया है तो इस निकाय के समतुल्य फोकस दूरी का व्यंजक प्राप्त करें। अगला है एंड लास्ट, भंवर धारा को परिभाषित करें। ये कैसे उत्पन्न होती है? भंवर धाराएं किसी ट्रांसफार्मर में कैसे अनावश्यक है तथा इसे किसी यंत्र में कैसे काम किया जा सकता है, कम किया, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भंवर धारा को परिभाषित करें। भंवर धारा किसे कहते हैं, ये कैसे उत्पन्न होती है, भंवर धारा किसी ट्रांसफार्मर में कैसे अनावश्यक है तथा इसे किसी यंत्र में कैसे कम किया जा सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो स्किप तो बिल्कुल नहीं करना है। इसे आप जल्दी से नोट कर लीजिए और इसका आंसर लिख के आप रट लीजिए ताकि एग्जाम में आए तो आप आसानी से लिख सकें। आज का वीडियो बस यहीं तक रहने देते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video and don't forget to like, share and subscribe. Bye guys.